जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 19 फरवरी 2021। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डेली के करंट अफेयर, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। हमारे डे टू डे के करंट अफेयर आपके एग्जाम को क्रैक करने में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। सो वीडियो के साथ आप बने रहें। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट है, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में, जो आपको दिलवा सकता है हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस। हमारा हिमाचल पुलिस और SSC MTS का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, पुलगोरू वेंकट संजय कुमार किस राज्य के हाई कोर्ट के नए मुख्य मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं? तो वेंकट संजय कुमार जो हैं ये मणिपुर हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बनाए गए हैं। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हमारे सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश हैं अरविंद बोबड़े जी, वो कौन से नंबर के न्यायाधीश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल टीम किंग्स इलेवन पंजाब ने अपना नाम बदलकर क्या रखा है? तो आईपीएल टीम किंग्स इलेवन पंजाब जो है उसने अपना नाम चेंज किया है और उसका नया नाम रखा गया है Punjab Kings. Most important question है। और आज ही एक नई न्यूज़ निकल के आई है कि जो मॉरिस हैं उनको आईपीएल का सबसे ज़्यादा जो है वो प्राइज़ मिला है, मतलब कि उनको खरीदार जो है वो सबसे ज़्यादा मिला है। सबसे ज़्यादा महंगे जो हैं वो क्रिस मॉरिस आने वाले आईपीएल टीम के लिए सिलेक्ट हुए हैं। नेक्स्ट वन है, जूट बीज वितरण योजना किसने शुरू की है? तो जूट बीज वितरण योजना जो है ये स्मृति ईरानी जी के द्वारा स्टार्ट की गई है। और स्मृति ईरानी जो हैं ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय इनके पास है, जो कि सेंटर गवर्नमेंट के अंडर आता है। नेक्स्ट वन है, दिल्ली पुलिस का चौहत्तरवां स्थापना दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में दिल्ली पुलिस का सेवेंटी फोर्थ एस्टेब्लिशमेंट डे जो है वो मनाया गया है सोलह फरवरी को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, Defence रिलेटेड क्वेश्चन आपके लिए बनता है। नेक्स्ट वन है, किस देश की टीम ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली पहली टीम बनी है? तो ऐसी कौन सी देश की टीम है टी ट्वेंटी टीम जिसमें सौ अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली पूरी पहली टीम बनी है? तो वो है हमारा पाकिस्तान। नेक्स्ट वन है, किसने ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है? तो हाल ही में ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया गया है राजनाथ सिंह जी के द्वारा। और राजनाथ सिंह जो हैं ये हमारे केंद्र के रक्षा मंत्री हैं। नेक्स्ट वन है, विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला किस देश की दो दिवसीय यात्रा पर जाएंगे? तो हर्षवर्धन श्रृंगला जो हैं ये रूस की यात्रा पर जाएंगे, जो कि दो दिन की यात्रा रहने वाली है। नेक्स्ट वन है, भारतीय क्रिकेट टीम के किस पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज ने सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है? तो नमन ओझा के द्वारा जो है क्रिकेट के सभी फॉर्मेट जो हैं उनसे संन्यास लेने की घोषणा कर दी गई है। नेक्स्ट वन है आईएसए की विशेष सभा के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो हाल ही में आईएएस की विशेष सभा के नए महानिदेशक बनाए गए हैं, जिनका नाम है Ajay Mathur. So next one question है, किस खेल प्राधिकरण को लाइव स्ट्रीमिंग के लिए ड्रोन उड़ाने की अनुमति दी गई है? तो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड को ये अनुमति प्रदान की गई है। एक क्वेश्चन आपके लिए रिवर्स में लेके जा रहा हूँ, किस देश की टीम टी ट्वेंटी क्रिकेट में 100 अंतर्राष्ट्रीय मैच जीतने वाली पहली टीम बनी है? तो ये जो है ये पूरे विश्व की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, और पाकिस्तान एक ऐसा देश है जिसके द्वारा ये पहली बार एक टीम बनाई गई है जिसने 100 अंतर्राष्ट्रीय मैच जीते हैं। सो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनेगा। और हमारे प्यारे भारत की बात करें तो ये भी हमारे जो क्रिकेटर हैं उनसे ही आपके लिए क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है और उनका जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पर है। सो, आपको ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में बताना है इसका आंसर। सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें जिसमें आपको डे टू डे के करंट अफेयर साथ में P D Fs, H P police जी के नोट्स, स्टडी मटीरियल और जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। हमारा SSC MTS 2021 के लिए भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है। अगर आपने अभी तक अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल नहीं किया है तो जल्दी से उसको भर लें लास्ट डेट से पहले, जो कि है हमारी 21/3/2021। हमारा हिमाचल पुलिस का भी एडवांस बैच स्टार्ट है जो कि आपको सक्सेस दिलवाएगा मिशन 2021 के लिए। सो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स में। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।